Good morning children, I am sure you all are fine. Children, today we are going to do work in Bullseye GK Activity Worksheet. So children, open page number 28, write CW and today state. Match the pictures to their names. बच्चों, इस पेच पर आप कुछ पिच्चर्स देख सकते हैं. ये पिच्चर्स किसकी है? ये पिच्चर्स हमारे Means of Transport की है. ये बच्चों वो साधन हैं, जिससे हम लोग एक जगा से दूफी जगा पर सफर करने के लिए यूज करते हैं. तो बच्चों, आज हम लोग इस पेच पर हमारे Means of Transport के नाप सीखेंगे. तो आएए देखते हैं इस पेच पर कौन-कौन से Means of Transport बने हुए हैं? देखर Also, मिन लोग इससे हैं जेए फावाई जीखेंगें हिए ऊस्टार्मियक्तर सच मेन से मेन सीखेंगे. इसने मेन से ट्रॉप्ताइग मेरेन जाहाँए जाहाज। ए जाए जात रत्रॉच्य की हैं? बोट मतलब नाव अब हम लोग पिच्चर को नेम्स के साथ मैच करेंगे पहला पिच्चर किसका है बाइसिकल यहाँ पर नाम लिखा है आप अपना स्केल निकाल लिए और एक स्ट्रेट लाइन अच्छे से खीचिए बाइसिकल को अक्सर बच्चे स्कूल आने के लिए उसकरते हैं आपने इसको अकसर रोड पर देखांगा लोगों को चलाते हूए हैयर कि नेटिस पिच्चर किसकी है शिप किए यहाँ पर नाम लिखा है तुसके साथ मैच करेंगे अक्सर संब्द पर चलता है ना आपने देखा होगा शंब्द पर जाहाज को चलते हुए तो तो ये अक्सर आपको समुद्र के किनारे या समुद्र पे दिख जाएगा नेक्स पिच्चर किसकी है ट्रक की है ये अक्सर आपने देखा होगा ना रोड पे बहुत तेजी से जाता है तो जब आपको ये रोड पे दिखे आप अराम से रोड क्रॉस करें ठीके तो आप इसको इसके साथ मैच करेंगे नेक्स पिच्चर किसकी है बोट की है नाउ की है बोट कहाँ पे लिखा है यहाँ पे लिखा है आप इसको इसके साथ मैच करें नाउ अक्सर नदी पे चलती है ना आपने नदी पे दिखा होगा लोग नाव पे बैठके एक जगा से दूसरी जगा पे जाते हैं नेक्स पिच्चर किसकी है यह क्या है बच्चो कार है कार कहां पे लिखा है यहां पे लिखा है तो आप इसको इसके साथ मैच करेंगे आपने बहुत कलर्स की कार को देखा होगा रोड पे चलते हुए ना तो कार को यहां पर आप मैच करेंगे इसके बाद कौन सी पिच्चर है यह क्या है एरोप्लेन इसको बोलते हैं हम लोग हवाई जहाद जो आसमान पे उड़ता है तो एरोप्लेन यहां पे लिखा है आप इसको इसके साथ मैच करेंगे हमारी आखरी पिच्छर किसकी है हेलिकॉप्टर की है यहाँ पे लिखा है आप इसको इसके साथ मैच करेंगे लोग इसने बैटके हवा से एक जगा पे दुस्री जगा में जाते है तो आपको ऐसे ही मैच करना है बच्चो इस पेज पर आपको कुछ जानवर बर्स और इंसक दिख रहा है ना तो आपको इसमें क्या करना है आपको इनको इनकी साउंड के साथ मैच करना है तो आएए देखते हैं कि इस पेज पर कौनसे जानवर इंसक और बर्स बने वे हैं और वो कौनसी आवाजे निकालते हैं Sounds of animals, birds and insects Monkey, chatters Crow, cars Hen, plucks Be, buzzers Donkey, breeze Duck, quacks Frog, croaks अब हम लोग यह वर्स को रीड करेंगे C, L, U, C, K, S Clucks C, H, A, T, T, E, R, S Chatters Q, U, A, C, K, S Quacks अब हम मैचिंग वर्क करेंगे आपको पिच्चर को नेम के साथ मैच करना है पहला पिच्चर किसका है Monkey Monkey, chatters So आप अपनी scale निकालिए और यहाँ से एक straight line इसको खीचे, मैच करने के लिए Next picture किसकी है Crow Crow, cars तो यहाँ पे cars लिखा है आप इसको इसके साथ मैच करें Next picture किसकी है यह है hen Hen, clucks Clucks यहाँ पे लिखा है आप यहाँ से यहाँ पर मैच करें फिर Next picture किसकी है Frog Frog, crocs तो आप इसको इसके साथ मैच करें फिर है हमारा duck Duck, quacks आप इसको इसके साथ यहाँ पर मैच करें फिर है हमारा donkey donkey brace तो आप इसको इसके साथ मैच करें Then है हमारा bee Bee buzzers आप इसको इसके साथ यहाँ पर मैच करें तो बच्चो आप ऐसे ही मैच करिये बच्चो यहाँ पर आपको कुछ पिच्चर्स दिखाई दे रहे हैं आपको इनके नाम को दियेवे ब्लोक्स में फिल करना है तो आए देखते हैं यहाँ पर कौन सी पिच्चर्स बनी वी है यह क्या बना बच्चो यह क्लाउस है यह बादल है यहाँ पर दो बादल है तो इसको हम लोग पढ़ेंगे क्लाउस और आपको इसका नाम यहाँ पर फिल करना है यहाँ पर एरो बना हुए ना इसका मतलब है कि आपको इसका नाम धर फिल करना है नेक्स पिच्चर किसकी है नेक्स पिच्चर रेन्बो की है ये इंद धनुश है आपको इसका नाम कहां फिल करना है इस एरो पर इसका नाम आपको यहां पर फिल करना है जहां पर एरो देख रहे हैं वहीं पर उसका नाम फिल करना है आपको नेक्स पिच्चर किसकी है ये क्या है ये मून है ये चांद है इसका नाम आपको यहाँ पर फिल करना है फिर कौन सी पिच्चर है ये रेन है ये बारिश है ना तो आपको इसका नाम यहाँ पर फिल करना है नेक्स पिच्चर किसकी है ये स्टार्ज है ये तारे है ना तो आपको इसका नाम कहां फिल करना है एरो यहाँ पर बनाए तो आपको इसका नाम यहाँ पर फिल करना है नेक्स पिच्चर किसकी है सन ये क्या है सूरज है तो आपको इसका नाम यहाँ पर फिल करना है अब हम लोग नाम लिखेंगे पहले स्टार्ट करेंगे क्लाउश से फिर आता है रेन्बो आर ए आई एन बी ओ डबलू रेन्बो ये क्या है मून मून फिजी क्या है रेन्बो आर ए आई एन रेन्बो ये क्या है सन्बो ये क्या है स्टार्स आपको ऐसे ही लिखना है थैंक यू